गुड इवनिंग तो आज मैं चंद्रयान के बारे में कुछ बताऊंगा। तो उम्मीद है जो जो स्टूडेंट्स हैं उसके लाइक कस्टमाइज़ करके बताऊंगा। तो उम्मीद है कि ये वाला सेशन बच्चे एंजॉय करेंगे और कुछ सीखने को मिलेगा इस सेशन में। तो सबसे पहले तो जो खास बात है मैं तुम लोगों से शेयर करना चाहूँगा कि सबसे पहले कोई भी वर्क होता है ना, उसमें पूरी टीम लगी हुई होती है। ये साइंटिस्ट की पूरी टीम है, इसमें कोई भी व्यक्ति फालतू नहीं बैठे हैं। सब लोग कहीं ना कहीं किसी न किसी वर्क में इंगेज हैं। कोई डेटा को एनालाइज कर रहे हैं, किसी ने फ्यूल का सिस्टम देखा है, किसी ने कुछ कहा। तो लगभग हज़ारों लोग जो होते हैं एक मिशन में एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं। तो पहला चीज़ जो स्टूडेंट लाइफ में सीखना चाहिए वो होता है साथ मिलके काम करना। और साथ मिलके काम करने के लिए गेम्स बहुत ज़रूरी है। दुर्भाग्य से ऐसा होता है कि कई सारे जो टीचर्स होते हैं बहुत मैच्योर नहीं होते हैं, या पेरेंटिंग में भी बच्चों को आसपास के सोसाइटी से और फ्रेंड से काट दिया जाता है, तो टीम भावना उनमें डेवलप नहीं होती है। और घुमा फिरा के ऐसे बच्चों को तैयार किया जाता है ताकि वो क्लर्क के जॉब के लायक ही रह जाते हैं। तो हमें कोशिश करना है कि बच्चों का दिमाग है ना उसको ओपन करें टीम भावना में। तो ये Chandrayan 3 की लॉन्चिंग का सीन है जहाँ पे सारे साइंटिस्ट बैठे हैं। उम्मीद है कि आ, इस पर कॉपीराइट नहीं लगेगा, है ना, है ना।
एस टू हंड्रेड के प्रज्वलन के 108 सेकंड के पश्चात एल वन टेन जो कि
आप इसको देख रहे हैं,
तरल नोदक पर आधारित चरण है, इसका प्रज्वलन शुरू कर दिया जाएगा।
तो ये नेशनल एच डी टीवी से लिया गया है। तो मुझे नहीं लगता कि इसके ऊपर कोई कॉपीराइट लगना चाहिए, है ना।
एल वन टेन के प्रज्वलन के पश्चात के एक सौ सैंतीस सेकंड पर एस टू हंड्रेड बूस्टर्स को यान से पृथक कर दिया जाएगा।
वैसे भी एजुकेशनल पर्पस है, कोई कॉमर्शियल पर्पस है नहीं। तो देखो बच्चों, ये हमारा जो है, ये जो सारा सिस्टम है ना, ये सब पूरा रॉकेट है। ये इतना पार्ट है ना, इतने पार्ट में ही वो जो हमारा ऑर्बिटर और बाकी चीज़ रखा हुआ है,
We are close to one and a half minutes from the scheduled launch time.
ठीक है। और ये उल्टी गिनती है। उल्टी गिनती में क्या होता है ना कि सारे उपकरण सही से काम कर रहे हैं या नहीं। मान लो कि तीन हज़ार उपकरण उसमें काम कर रहे हैं, तो सारे उपकरणों की जो गिनती होती है ना,
सभी दर्शकों को ज्ञात है, यह एक ऐतिहासिक मिशन होने वाला है। पूरे भारतवर्ष की आंखें इसमें हैं।
तो जैसे चार हज़ार उपकरण लगे हैं उसमें, तो एक एक को गिना जाता है। तो चार हज़ार से शुरू की जाती है कि चार हज़ार वहाँ सही है ना, तीन हज़ार वहाँ सही है, फिर देखते हैं कि दो हज़ार वहाँ सही है, पर एक एक करके गिनती है।
यादगार पल के लिए सब उपस्थित।
तो गिनती कई दिन पहले से शुरू हो जाती है। तो ये गिनती काफ़ी दिनों से चल रही होगी और अब हम लोग देख रहे हैं कि गिनती का फाइनल चलन आ रहा है ना।
उड़ान से एक मिनट की दूरी पर।
इसके लॉन्चिंग को देखेंगे, लॉन्चिंग के बाद इसका बेसिक चीज़ है ना, उसको भी हम लोग अच्छे ढंग से देखेंगे, ठीक है।
All sequence shutdown.
अब मुझे बताओ कि Chandrayan 3 जो है कितने दिनों में अपनी कक्षा में पहुंचेगा?
तीस।
तीस दिनों में, ठीक है।
L one ten V H P P open.
तो मुझे बताओ अपोलो मिशन कितने दिनों में गए थे साइंटिस्ट लोग?
सत्रह।
सत्रह दिन में, पक्का? कितने दिन का पूरा मिशन था, कितने दिन में वापस आ गए पृथ्वी पर?
नहीं याद है वो सर।
उसको लेके कोई मूवी बनी है क्या? मूवी देखी है तुम लोगों ने?
इंटरस्टेलर नहीं नहीं।
तो देखो इतना इसको बोलते हैं, जैसे मिसाइल में इतना लगा रहा था इसको वारहेड बोलते हैं, इतना ही ब्लास्ट कर, करने का सीन होता है। लेकिन ये डेवलपमेंट पर्पस के लिए रॉकेट है। ये सेम टेक्नोलॉजी मिसाइल में भी यूज़ होती है और सेम टेक्नोलॉजी जो वहाँ पर भी।
ए।
तो ये यहाँ से स्पुलिंग होगा, यहाँ से देखना, यहाँ से, ठीक है।
सर
One, zero.
देखो ये चला गया, ये सारे बूस्टर्स लगे हुए हैं, ये बूस्टर्स के जरिए। अब इस बूस्टर्स की ना खास पोजीशन होगी इसकी, है ना,
Here we have a majestic liftoff of LVM-3 M4 rocket carrying India's prestigious
है ना। तो देखो ये जो है ना इसका खास जो है, इसका हमने इसको देखा, ठीक है। अब देखो ये यहाँ तक तो ठीक है, बहुत अच्छा, सब लोगों को समझ में आया। अब नीचे में इसके जो बूस्टर्स, इसके जो बूस्टर्स चल रहे हैं ना, बूस्टर्स, ठीक है, इसके जो बूस्टर्स चल रहे हैं यहाँ पे नीचे में, इनकी कुछ इस तरह से इनकी बनावट होती है, इस तरह की इनकी बनावट होती है, यहीं से ये थ्रस्ट निकलता है, ठीक है।
पीछे हम लोग के ना बड़ा बड़ा दिखाते हैं।
ऐसे बूस्टर्स की संख्या इसमें दो या तीन होगी या ज़्यादा होगी। तो ये थोड़ा सा ही ऊपर जाने के बाद ना इंक्लाइंड हो जाता है, ये एक तरफ घूम जाता है, जैसे ये है ना, इस तरह घूम जाएंगे थ्रस्ट साढ़े ही, यहाँ से ये होने लगेगा, ठीक है। ऐसा क्यों होता है बताओ, एक बेसिकली बताओ, आ, मतलब फिजिक्स का कॉमन रूल्स है, चंद्रमा पर जाना हो, जैसे यहाँ पे पृथ्वी है और यहाँ पे चंद्रमा है, तो ये यहाँ ऐसे सीधे चला जाना चाहिए इसको, ऐसे ही जाएगा पक्का, सही है। कैसे जाएगा, मन में कभी ख्याल आ तो आता होगा, हाँ ठीक है।
राउंड मार।
देखो ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है, और ये यहाँ पर चंद्रमा है। चंद्रमा पर अगर डायरेक्ट रॉकेट को भेजा जाएगा तो इतना फ्यूल लगेगा कि इतने बड़े रॉकेट्स के बस का बात नहीं है वहाँ तक पहुँचना, बहुत, तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर, और वो भी स्पेस में this that वगैरह सारा चीज़ है।
तीन लाख चौरासी हज़ार।
तो वो क्या करता है कि पृथ्वी का जो ग्रेविटेशनल जो फोर्स है उसका इस्तेमाल करता है। रॉकेट यहाँ से निकला, रॉकेट बहुत छोटा है, इतना छोटा, इसे भी बहुत छोटा, और ये ना यहाँ से जैसे उड़ा उड़ान भरा तिरछा हो गया, ये तिरछा बढ़ेगा, फिर धीरे धीरे करके पृथ्वी की कक्षा से बाहर होता चला जाएगा, और फाइनल, हाँ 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 हाँ, इस तरह करके डिस्टेंस नहीं, ये इसको ना पृथ्वी का जो वो जो चक्कर जो काटता है ना वो पृथ्वी, उसके ग्रेविटेशनल जो फोर्स है उसका इस्तेमाल करेगा, अपना फ्यूल बचाएगा, अंतरिक्ष में एक बार जाएगा तो तरीके तरीके से चल के धीरे धीरे करके कक्षा बदलता हुआ तब ये जाएगा चंद्रमा पर, ठीक है।
सर ये तो डिस्टेंस हो गया सर डायरेक्ट स्पीड से जाए ना। तो कौन फ्यूल लगता है? इसके अंदर सब ह्यूमन होगा।
किसके अंदर?
Chandrayan 3 के अंदर।
Chandrayan 3 ह्यूमन कैसे होगा? ह्यूमन होता तो अभी तक तो पूरे पेपर में रंग गए होते पूरा पेपर। Chandrayan 3 में कोई ह्यूमन नहीं है, ह्यूमन भेजना बहुत रिस्की काम है, और अमेरिका ही अपोलो मिशन के बाद से किसी ह्यूमन को नहीं भेजा। कहाँ? अंतरिक्ष में। क्यों?
चाँद पर।
चांद पर, चांद पे नहीं भेजा। अंतरिक्ष में तो बहुत सारे, अंतरिक्ष में तो आजकल पर्यटन के लिए लोग जा रहे हैं, घूमने फिरने के लिए, तो है ना।
Chandrayaan 3 spacecraft.
तो ये देख रहे हो बेसिकली कैसे है,
प्रज्वलन और सफलतापूर्ण उत्थापन L V M three M four
देखो वो जो बूस्टर्स है ना वो घूम जाएगा, धीरे धीरे इंक्लाइंड हो जाएगा, ठीक है। ये बादलों से ऊपर,
एक का रॉकेट आसमान को चीरते हुए अपनी भयानक दहाड़ से चारों ओर कंपन उत्पन्न कर रहा है। इसे हम यहाँ महसूस कर सकते हैं और यही।
दहाड़ है जो वैज्ञानिकों को रोमांचित करती है।
हो गया।
एल वी एम थ्री के उत्थापन के साथ ही हमारे
टेढ़ा हो गया।
बिल्कुल, है ना, अभी यही मैंने बताया है।
अंतरिक्ष यान Chandrayan 3 की चंद्रमा की यात्रा प्रारंभ हो चुकी है।
ये पृथ्वी जिस तरह से घूमती है ना, उसके force का इस्तेमाल करेगा।
As the rocket is soaring through the clear skies, every second moving closer to the accomplishment of the most important milestone in its mission to moon.
same technology है, मिसाइल Technology है, सेम, ठीक है।
Every Indian witnessing the launch live is content with the feeling of watching history in the making.
बत्तीस मिनट का वीडियो है, आगे के वीडियो में क्या दिखाएगा?
हाँ बस ठीक है, अब ज़्यादा नहीं दिखाएँगे, ठीक है।
बीच में नहीं ना सर क्या दिखाता है देखते हैं।
बीच में क्या दिखाएगा, कुछ नहीं है बीच में,
चंद्रमा के अध्यक्ष महोदय से सुनेंगे और हम आपसे आज्ञा लेते हैं।
ठीक है। अब इसरो के चेयरपर्सन कौन है ये बताना है, और इसरो के by default जो वो होते हैं ना, वो सीधे पीएमओ के अंदर में आता है, ये प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंदर में आता है।
We sign off. Up next is address by Secretary DOS Chairman ISRO.
प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं ना, इसको गार्ड करते हैं, ठीक है। देखो ये, ये देख रहे हो, ये वाला, ये वाला, ये, ये, ये मिसाइल का जो देख रहे हो ये वाला, तो ये जो है ना, हमारे स्टूडेंट्स जब गए थे आ, क्या बोलते हैं अहमदाबाद सेंटर पे, तो वहाँ से उनको भी इस तरह का प्रतिकृति मिसाइल का उनको गिफ्ट में मिला था, जिसको हमारे डिपार्टमेंट में वो जो है रखी हुई थी। वो मतलब बच्चे लेकर के आए तो बच्चे ने यहाँ डिपार्टमेंट ले लिया उसे डिपार्टमेंट ने, ठीक है। सही या गलत की बात अलग है, लेकिन अभी जैसे कि मान लो कि हम, जो मेरी जो बॉस थी विजेता कुमावत, डॉक्टर विजेता कुमावत, उनके टेबल पे ये रखा हुआ था। हम जब भी जाते थे उसको पूरा सहला उला करके गोद उद में लेके गला उला में लगा के देखते थे, क्योंकि मेरे लिए बड़ा रोमांचक था वो, वो पल कि भाई बच्चे उसको लेकर के आए, एक तरह से उन्होंने अर्न किया था हमारे स्टूडेंट्स ने उसको, ठीक है।
हम्म, किस चीज़ से?
आ, वो जो है ना, मतलब बच्चे गए थे वहाँ इसरो में ट्रेनिंग के लिए, तो वहाँ से चूँकि इसरो के जो रहे थे काफ़ी बड़े अधिकारी डॉक्टर राम रतन, वो हम लोग के साथ काम करते हैं, करते थे। फ़ोटो भी होगा मेरे साथ, बहुत सारा उनका फ़ोटो भी होगा साथ में। बहुत समय हमने काम किया, झगड़ा भी किया, ऐसा नहीं है कि बहुत अच्छाई से, और बहुत बार उन्होंने अपशब्द बोले। अब वो सीनियर मोस्ट आदमी थे, हम तो अपशब्द वगैरह बोल नहीं सकते थे, लेकिन मैंने उनको बोला कि आप बूढ़े हैं, सठिया गए हैं, जुबान संभाल के रखिए, इसलिए बीवी बच्चा घर में नहीं रखता है आपको, और आप भी यहाँ रहते हैं। बाद में उन्होंने बुरा नहीं माना, बाद में उन्होंने बोला, बुलाया, बोला देखो ये मेरा पार्ट ऑफ प्रोफेशन है, मेरी आदत है डांटने की, ठीक है। और ये बात तुमने कहा था सही ही बोला है, इसमें कुछ भी गलत नहीं है, क्योंकि मैंने काफ़ी दिन तक काम किया ना, तो मेरी वाइफ अब डिस्कवरी में काम करती है, और डिस्कवरी में, डिस्कवरी चैनल में, तो हाँ हाँ डिस्कवरी चैनल में, तो वहाँ बोले आप डॉक्टर राम रतन गुजर हैं, गुजर तो काफ़ी बैकवर्ड कम्युनिटी है। बोला चुप चुप चुप, हाँ किसने बताया ये बात? तो सर आपके सर्टिफिकेट्स को मैंने देखा है, तो आप तो गुजर हटा ही देते हैं, तो दोबारा मत बोलना मुझे, मुझे बहुत चिढ़ है गुजरों से। बोला यार बड़ा मत मानिए सर, है ना। लेकिन वैसे वो जो गुजर कम्युनिटी के जो लोग थे ना, उनका बड़ा सपोर्ट करते थे वो। जैसे कि एक और गुजर था मैकेनिकल का, उसको एच ओ डी बना दिया, मामूली बीटेक था, फर्जी वाला था, सेकेंड डिवीजन था, वो लायक ही नहीं था वो व्यक्ति।
आ, कि वो लेक्चरशिप करे, लेकिन उसको ना फिर दो साल किसी को बताने नहीं दिया, उसका डॉक्यूमेंट छुपा लिए, फिर वो उसके एम टेक करवा दिया। तो उसमें था आइदर इन बी टेक और एम टेक फ़र्स्ट डिवीजन होना चाहिए, तब वो जाके आ, कर सकता है लेक्चरशिप या असिस्टेंट प्रोफेसर। तो हिसाब से उसको किया था। तो सब फर्जीवाड़ा था। जहाँ पे लोग सहयोगी होते हैं ना, होते ही हैं, कुछ अनहोनी नहीं है। भारत में इसे भी भाई भतीजावाद बहुत हावी है, ठीक है। तो ये प्रतिकृति जो है देख रहे हो ना, ये हमारे पास वहाँ रखी हुई थी, तो हमने इस शीशे को तो उतार फेंका था, ठीक है, बस यही यही रहने दिया था। पीतल का बना होता है, बड़ा अच्छा लगता है देखने में, ठीक है।
को उतार फेंका था।
हाँ हाँ, शीशे क्या रख रहा, शीशा क्या रखते, तोड़ दिया उसको, शीशा को हटा दिया, नीचे से खुलने का सिस्टम होता है कि खोल के निकाल के हटा दिया।
I also thank the, uh, uh, the various uh, work centers and industries who have contributed directly and indirectly to this mission.
देखो
My special thanks to URSC council members, group directors,
देखो ये जो होता है ना, ये पूरा प्रक्रिया जो होता है, इसमें कई हजार लोग शामिल होते हैं इन सारे सिस्टम्स में, और इतने बड़ी संख्या में लोगों का इन्वॉल्वमेंट होता है। और ये इन्वॉल्वमेंट जो होता है ना, देखो जब भी लाइफ में आगे बढ़ पाओगे जब हमेशा एक टीम भावना रहेगी। टीम भावना तभी रहेगी जब बच्चे एक कंबाइंड फैमिली के मूल्यों को जो आपस में जोड़ करके रखें। फैमिली दूर दूर भरे रहे लेकिन कंबाइंड फैमिली, समझ रहे हो मेरी बात को। अभी जितने लोग टॉप क्लास में हैं या जितने लोगों को देखोगे जो अच्छी जगह पर हैं, उनकी फैमिलीज क्या है, कंबाइंड जो मूल्य है उसको शेयर करती है। हमारे यहाँ दुर्भाग्य है कि किसी भी जाति समाज के लोग रहे बिहार में, तो वहाँ पर जो है ना बच्चों को कट करके रखते हैं। कट करना सही नहीं है, समाज से उसको घुलने मिलने देना चाहिए, लेकिन समाज भी लायक नहीं है। बच्चों को घुलने मिलने दिया गया ना तो पता चला कि बच्चे नशे पत्ते की हालत में पहुँच गए। ये भी एक इशू है, दोनों ही जगह पे है। तो हम लोग को बीच का कोई रास्ता जो है वो निकालना चाहिए, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ है जो कि हम लोग देखते हैं कि इतना बढ़िया रहा सारा प्रपल्सन।
The stages
अब अब हम लोग जो है ना एक नासा को का भी एक जो है वो देखते हैं, नासा का जो है ना, चलो हम लोग जो है ना एक नासा का आर्टेमिस मिशन को भी हम लोग देखते हैं कि ये लॉन्च हुआ और किस तरह से गया। तो ये जो हम लोग देख रहे हैं ये नासा का रॉकेट है, ठीक है। रॉकेट बनाना जो है ना बहुत मुश्किल कामों में से है, क्योंकि रॉकेट जो जाता है ना इसके साथ, क्योंकि अंतरिक्ष में हवा नहीं है और हवा और दहन की ज़रूरत है, कम्बक्शन नहीं होगा तो आगे नहीं बढ़ेगा। तो ये अपने साथ ना ऑक्सीजन के सारे ऑक्सीजन को लेकर जाता है। ऑक्सीजन लिक्विड फॉर्म में होता है, कई बार सॉलिड फॉर्म में भी कोशिश की जाती है, लेकिन जलेगा तो गैस ही, समझ रहे हो ना। तो कितनी ज़्यादा पेचीदगी है एक रॉकेट को लॉन्च करना, खासकर अंतरिक्ष में भेजना। साथ में हम लोग देखते हैं कि इसके साथ साथ ना बहुत सारी और भी टेक्निकल चीज़ें जुड़ी हुई रहती है सिर्फ ऊपर भेजने के लिए। और इतना सा जो पार्ट होता है, इतने से पार्ट में ही काम की चीज़ें होती है। बाकी चीज़ जो है, जैसे इसमें फ्यूल भरा है तो फ्यूल जैसे ख़त्म हुआ तो फ्यूल ख़त्म होने के बाद जैसे जो गैर ज़रूरी चीज़ है वो तो बोझ बन गई, तो वो अपने आप गिरता रहता है, समझ रहे हो ना, ऊपर से। तो नौसेना, वायुसेना, उसकी बहुत बड़ी भूमिका होती है कि जिस जगह पे वो गिरने का उसका चांस है उस जगह के उस पूरे एरिया को खाली करा के रखे। हर बार टुकड़े जलते नहीं हैं अंतरिक्ष में, तो ये एक इशू रहता है। चलो इस आर्टेमिस मिशन को हम लोग एंजॉय करते हैं। मैं हट जाता हूँ थोड़ा सा। ये नासा का मिशन है। तो ये जो है ना, खास करके ये जो मिशंस है, तो इसमें क्या है ना कि हम हम ह्यूमंस की एक मजबूरी है कि हम लोग आसमान में एक दूसरी दुनिया खोजें। पता है क्यों? आसमान में अगर दूसरी दुनिया अगर हम लोग नहीं खोजेंगे किसी भी वजह से, तो जिस तरह से डायनासोर ख़त्म हुए, मानव जाति और पूरा पृथ्वी कभी भी ख़त्म हो सकता है। तो इंसान के ऊपर एक प्रेशर है कि रहने लायक एक धरती को खोजे, क्योंकि इंसानों ने जब बहुत ज़्यादा स्टडी कर लिया तो उसको इस बात का मालूम हो गया कि हमारी जो पहले जो डायनासोर थे इस वजह से ख़त्म हुए थे, एस्ट्रॉइड वाला इशू उनको मालूम पड़ गया। इसलिए अब उनको मालूम है कि जीवन एकदम क्षण भंगुर है और कभी भी गुजर सकता है। तो इसलिए सारे मिशंस होते हैं और होते रहेंगे। अगर कभी पृथ्वी के नष्ट होने की बारी आई तो मानव जाति के बहुत सारे लोग हैं, खास करके साइंटिस्ट और पैसे वाले लोग, वो दूसरी जगह शिफ्ट हो जाएंगे। तो ये सब चीज़ें होगी, अनहोनी नहीं है। हो सकता है कि 10 सालों में हो जाए, 50 सालों में हो जाए या 100 साल में हो जाए।
कल ही हो जाए कल ही हो जाए।
लेकिन देखो, मैंने पिछले ही बताया था, स्टीफन हॉकिंस ने बोला था कि अगर 200 साल तक अगर इंसान रह गए पृथ्वी पर तो कभी ख़त्म नहीं होंगे।
दो सौ साल तक इंसान भी जाए वो कभी नहीं खत्म होगा।
इस इस हिसाब से टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है। तो चलो बेसिक है, इतना ही काफ़ी है। इसको लेकर के अब जितनी कैलकुलेशंस इसमें होती है वो सारी कैलकुलेशंस के लिए हमें ग्रेविटेशन को जानना ज़रूरी है। इसके अलावा हमें मूवमेंट ऑफ अर्थ को जानना ज़रूरी है, सेलेस्टियल्स बॉडीज़ किस तरह से एक दूसरे के ऊपर इम्पैक्ट करती है उसको जानना ज़रूरी है। और मंगल और बृहस्पति तक अगर भेजना हो कभी भी तो उन दोनों के बीच में एस्ट्रॉइड्स के बहुत सारे बेल्ट हैं, उसको कैसे पार करेगा खास करके यान, उसको जानना ज़रूरी है। पत्थर के बड़े बड़े टुकड़े, सोचो वो पूरे घूम रहे हैं, अर्थ इतने बड़े बड़े तो नहीं है, वो जाने दो, उसके बारे में रहने दो, क्योंकि अभी जानकारियाँ बहुत कम है तो अलग अलग पे बातों पे नहीं चलेंगे।
अर्थ इतने बड़े बड़े अर्थ इतने बड़े बड़े। है स्टीफन के पास है कितना है वो?
लेकिन बहुत बड़े बड़े पत्थर हैं, जिस इतने बड़े बड़े पत्थर हैं जिस पे इंसान बस्तियाँ बना बसा के रह ले, ठीक है, और बहुत बड़े बड़े, तो वो खैर आपस में टकरा जाएंगे तो फिर बस्तियाँ खत्म हो जाएगी। सोचो कितना क्षणभंगुर जीवन है और हम लोग इसमें क्या क्या नहीं सोचते रहते हैं, ठीक है। तो आज से एंजॉय करना लाइफ को, ओके। फिर मिलते हैं ब्रेक के बाद।